नमस्कार तेजगती से हवाई अंधर चलने का और एक दो इस्तानों पर ओलावस्टी की गती वीदियो का नया दोर भी शुरू होगा आसामिया रात्री की दोरान पंजाब, हर्याना, दिल्ली अंसियार, राजस्तान में नए गरच अमक के बादलों का निर्मान होगा पूरे इलाके में 31 मार्च और 1 अप्रेल की दोरान हलकी से माधिम बारिस रुक रुक कर हो सकती है 20 से 30 किलो मेटर पर तेगंडे की रप्तार से हवाई चलने और एक दो इस्तानों पर गरच अमक के साथ ओलावस्टी की गती वीदियों की संभावना भी बन रही है आज जमकस में लदाख गिलगीत बालिस्तान मुझफराबाद इन इलाकों में बारिस के साथ बिजली गिरने का अलट भी जर किया है हिमाचल परदेश और उतराखन राजे में भी उचाई वाले इलाकों में बरफ बारी और वेदानी इलाकों में बारिस का अलट जर किया है राजिस्तान राजे के भी इन इलाकों में गरच अमक के साथ बारिस देखने को मिलेगी जेपूर, अलवर, भैटपूर, सीकर, चूरू, जुनजिनो, नागोर, बिकानेर, जेसलमेर, स्रिगंगानगर, हनमानगर, जोदपूर, पाली, जालोर, शिरोही, अजमेर, भीलवाडा, धोलपूर, करोली, स्वैमादपूर, टॉंक, बुंदी, कोटा, रास्मन, इन जिलो में, कहीं-कहीं पर में, गरजन के साथ हलकी से मधेम, अचानक तेजगती से हवाई चलने की संभावना भी है, मध्यपर्देश राजे में भी आफ़त बरी बारिस, एक-दो इस्तानों पर वजरपात की बिचेतावनी है, बोपाल, सैडोल, जबलपूर, नरमदापूरम, र खिसराय, जहानाबाद, बैकसायर, भोजबूर, रोहतास, बहबूआ, रंगाबाद, अरवल, जिले को लेकर ओरेंज यलट जैर किया है, इन्हीं स्तानों पर हवा की गती 40-50 किलोमेटर परती गंटा रहने का भी अनमान है, सुक्रुआर को भी उतरपूरिय बागो के सुप के साथ बारिस को लेकर के येलो अलट भी जारी किया है, आज बिहार, जारकन, ओडिसा, पस्तमे बंगाल, सिक्कीम और पुरोतरभारत में जीटपूट बारिस और गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं, 31 मार्च को भी असाम मेगाले, उत्री ओडिसा और गंगे पस्तमे ब पारिस देखने को मिल सकती है,